Rahul Gandhi speech, Rahul Gandhi के भाषण पर चौदह जगह चली स्पीकर ओम बिरला की कैंची, जानिए क्या क्या हटाया। Rahul Gandhi speech in Lok Sabha. Rahul Gandhi ने सोमवार को बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा था कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं वे हिंसा करते हैं, बीजेपी हिंसा करती है। उन्होंने अग्निवीर को लेकर भी हमला बोला था। जानकारी के मुताबिक स्पीकर ने राहुल की तरफ से भाजपा के संदर्भ में हिंदू धर्म को लेकर दिए कई संदर्भ, तीन से दो प्रमुख उद्योगपतियों का जिक्र जिनका कांग्रेस अक्सर नरेंद्र मोदी सरकार के संदर्भ में उल्लेख करती है, दो अग्निपथ योजना के बारे में, एक एक नीट विवाद के बारे में, मणिपुर के बारे में और प्रधानमंत्री के बारे में कई बातों पर कैंची चलाई है। ये राहुल गांधी के Lok Sabha में विपक्ष के नेता के रूप में पहले भाषण के चौदह अंशों में से है, जिसे सोमवार देर रात स्पीकर ओम बिरला ने हटाया। कांग्रेस ने की स्पीकर के फैसले की आलोचना। इसके अलावा सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच अभिवादन के अभाव के बारे में गांधी की टिप्पणी, जिसमें दो केंद्रीय मंत्रियों का विशेष उल्लेख था, को भी हटा दिया गया। Lok Sabha Speaker का यह निर्णय मंगलवार को सार्वजनिक हुआ। कांग्रेस ने इसकी तीखी आलोचना की है। राहुल गांधी ने ओम बिरला को पत्र लिखकर उनके इस निर्णय पर सवाल उठाया और मांग की कि उनकी टिप्पणियों को संसदीय रिकॉर्ड में बहाल किया जाए। पीएम के खंडन में इस्तेमाल शब्दों को नहीं हटाया। रिपोर्ट के मुताबिक एक तरफ जहां ओम बिरला ने हिंदू धर्म और भाजपा के बारे में राहुल गांधी के संदर्भ को हटा दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री के उस खंडन को नहीं हटाया है जो उन्होंने राहुल गांधी के भाषण के दौरान हस्तक्षेप करते हुए कहा था। पीएम ने राहुल के भाषण के दौरान कहा था कि यह एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है। पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना एक गंभीर मुद्दा है। पीएम की इस बात के बाद राहुल गांधी ने जो प्रतिक्रिया दी थी उसे भी हटा दिया गया है। अमित शाह के भाषण से भी कई बातें हटाई गईं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की ओर से राहुल गांधी के भाषण को लेकर की गई टिप्पणी में से भी कुछ चीजों को सच के रिकॉर्ड से हटाया गया है। शाह की संशोधित टिप्पणी अब इस प्रकार है: आप शोर मचाकर इतनी बड़ी घटना को नहीं छिपा सकते। विपक्ष के नेता ने स्पष्ट रूप से कहा है कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं वे, मैं दोहराना चाहता हूं, उनका वाक्य था कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं वे की बात करते हैं करते हैं। हालांकि शाह का यह वाक्य जो रिकॉर्ड में दर्ज हो गया है, उसमें कहा गया है उन्हें गांधी शायद यह नहीं पता कि इस देश में करोड़ों लोग हैं जो खुद को गर्व से हिंदू कहते हैं। क्या वे सभी हिंसा की बात करते हैं और हिंसा करते हैं?